आप भले हैं मेरे पार्मेश्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् दन्यवाद की भेंट कुदावन दे, आपकी हजूरी में कुदावन दे, आपको चड़ाते हैं मेरे परमेश्यों कुदावन दे, हालेलुया, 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 दन्यवाद की भेंट कुदावन दे, आपके सबुक चड़ाते हैं मेरे परमेश् उचे शब्तों से स्थूती करो उसके नाम की बाढ़ के समा उचे शब्तों से आपके नाम की स्थूती हो मेरे परमेश्र को दावतों हालेलुया आप सरशित्वान मेरे परमेश्र को दावतों मेहतव ग्यान और स्थूती और आदर शक्ति और बल सब इश्र को मेले मेहतव ग्यान और स्थूती और आदर शक्ति और बल सब इश्र को मेले मेहतव ग्यान और स्थूती और आदर शक्ति और बल सब इश्र को मेले मेहतव ग्यान और स्थूती और आदर शक्ति और बल सब इश्र को मेले यसु अच्छा है वो भला है उस की दया हम पर सदा है बार के समा उचे शब्दों से तूती करें करो उसके नाम की बार के समा उचे शब्दों से तूती करो उसके नाम की हालेलुया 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 महतव ग्यान और स्थूती और आदर शक्ति और बल सब इश्र को मेले मैंने यहवा का इंतिजार किया मेरी पुक्ति और बल सब इश्र को मेले मैंने यहवा का इंतिजार किया मेरी पुकार को उसने सुन लिया मैंने यहवा का इंतिजार किया मेरी पुकार को उसने सुन लिया नाश के गड़े और दल दल से मुझे निकाल कर खड़ा कर दिया नाश के गड़े और दल दल से मुझे निकाल कर खड़ा कर दिया हालेलुया हालेलुया महतम ग्यान वर्ट स्तूति और आदर शक्ति और बल सब ये शुको मेले महतम ग्यान वर्ट स्तूति और आदर शक्ति और बल सब ये शुको मेले महतम ग्यान वर्ट स्तूति और आदर शक्ति और बल सब ये शुको मेले वे खुदावन की प्रसिश करें हालेलुया वो भला है हालेलुया येसु अच्छा है वे भला है उसकी दया हम पर सदा की है हालेलुया हालेलुया खुदावन की करुणा सदा की है हालेलुया हालेलुया बाड के समान उचे शम्तों से खुदावन की स्तूति करें उसके नाम को धन्य कहें महतम केवल उसी को दें हालेलुया हालेलुया हालुया स्तूति है आदर सार प्रभुत सार राज्य केवल इसी को मेले हालुया के कम चनुलु सिते अपन उस्ते सख्था आप यहां हाला यहां हाला हाल आंदल आंदल आप։ फॉर ec बिए रभायाओ निलोगी आखे लोगा में और भंपले घाले लोगी आखे लिए आखेवार आफे लोगार्वाकर अखेड्ति प्रस्टिश के योगे खुदावन, महिमा के योगे खुदावन, हालेलुया मेह तब ग्यान और सूती और आधर, चत्ति और भल्व्व सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ती और भल सब येशु को मिले येशु अच्छा है वो भला है उसकी दया हम पर सदा है येशु अच्छा है वो भला है उसकी दया हम पर सदा है पाड के समा उचे शब्तों से सूती करो उसके नाम की हालेलूया, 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 हालेलूया बल सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आधर शक्ती और बल सब इशु को मिले मैंने यहाँ आदा इंतजार किया मेरे पुखा को उसने सुन लिया मैंने यहाँ आदा इंतजार किया मेरे पुखा को उसने सुन लिया नाश के गड़े और दल दल से मुझे ने कागर घड़ा कर दिया नाश के गड़े और दल दल से मुझे ने कागर घड़ा कर दिया हालेलूया मैं है कब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मैं है कब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले हालेलूया खुदावन की प्रस्टिश करें उसके नाम की तारीब करें उसके नाम को धन्डे करें हालेलूया वही आदर महत्व के योके हैं हालेलूया स्तूती और आदर के योके हैं हालेलूया खुदावन की बढ़ाई करें उसकी अराधना करें उसके सामने जुपकर उसको डंड़ोत करे हालेलूइया हालेलुइया धनेवाध रवी ये शिर्व फुदध रवला आपकी महिमा गाते रव Laid आपकी अराग्थोना करते एक फुदध हालेलूइया हम आपकी बाट जो हैंगे हम यहावा का इन्तजार करेंगे थेर करेगा आज़लाइद इंतिसार किया मेरे पुका तो उसने शुन लिया मैंने यहवा था इंतिसार किया मेरे पुका तो उसने सुन लिया नाश के कड़े और दल दल से मुझे ने का कर दड़ा कर दिया नाश के कड़े और दल दल से मुझे ने का कर दड़ा कर दिया हालेलुया रहे तब ग्यान और शूफी और आगर शक्ति और बल सब येशु को मिलेगा ये मैं है तब ग्यान और सूति और आदर शक्ति और बल सब येशु को मिले मेरे परमेश्वार मेरे यहवा तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ मेरे परमेश्वार मेरे यहवा तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ भूमी के सारे संत जन मिलकर उसके लिए स्रेश्टम बने भूमी के सारे संत जन मिलकर उसके लिए स्रेश्टम बने आलेलुया, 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 आलेलुया और बल सब इश्व को मिले। मैं है तब ग्यान और सूती और आज है शक्ति और बल सब इश्व को मिले। मुझको चटान पर खड़ा कर दिया, मेरे पैरों को उसने द्रिड़ किया। मुझको चटान पर खड़ा कर दिया, मेरे पैरों को उसने द्रिड़ किया। एक नयागी मुझको दिया, यहवा परमेश्वर किस दूती करूं। एक नयागी मुझको दिया, यहवा परमेश्वर किस दूती करूं। हालेलुया, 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 हालेलुया। मैं है तब ग्यान और सूती और आधर शक्ति और बल सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आधर शक्ति और बल सब इशु को मिले मुझे को चटान पर खड़ा कर दिया मेरे पैरों को उसने इशु को चटान पर खड़ा कर दिया मेरे पैरा को उसने इशु को चटान पर खड़ा कर दिया मेरे पैरों को उसने दृड़ किया एक नायागी मुझे को दिया यहवा परमेश्वर की सूति करूं एक नायागी मुझे को दिया यहवा परमेश्वर की सूति करूं आलेलुया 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 मेह तब ग्यान और सूति और आर शक्ति और बल सब इशु को मिले मेह तब ग्यान और सूति और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले साम्रत से नहीं शक्ति से नहीं तेरे आत्मा से संभव है सभी साम्रत से नहीं शक्ति से नहीं तेरे आत्मा से संभव है सभी हर पहाडों को हम पार करेंगे मेह तब ग्यान और सूति और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मेह तब ग्यान और सूति और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मेह तब ग्यान और सूति और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले ये सू अच्छा है वो भला है उस की दया हम पर सदा है ये सू अच्छा है वो भला है उस की दया हम पर सदा है ये सू अच्छा है वो भला है उस की दया हम पर सदा है पाड के समा उचे शक्तों से सूति करो उसके नाम की आलेलूया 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 सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मैंने हवा का इंतजार किया मेरी पुकार को उसने सुन लिया मैंने हवा का इंतजार किया मेरी पुकार को उसने सुन लिया नाश के गड़े और दल दल से मुझे ने काल कर कड़ा कर दिया हालेलूया मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मेरे परमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ मेरे परमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ मेरे परमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ भूमी के सारे संत जन मिलकर उसके लिए स्रेश्टम बने करमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ मेरे परमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ मेरे परमेशन मेरे यहाँ तेरे बिना कोई मेरा ना हुआ भूमी के सारे संत जन मिलकर उसके लिए स्वेश्टम बने भूमी के सारे संत जन मिलकर उसके लिए स्वेश्टम बने आलेलुया, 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 आलेलुया मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इश्टम बने मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इश्टम बने साम्रत से नहीं, शक्ति से नहीं तेरे आत्म से संभव है सभी साम्रत से नहीं, शक्ति से नहीं तेरे आत्म से संभव है सभी पजल पजल यूं पुकारते हुए हर पहाड़ों को हम पार करेंगे पजल पजल यूं पुकारते हुए हर पहाड़ों को हम पार करेंगे आवेलुया, मेरे अजीजों, खुदावन का किलाम कहता है, एक बार एक नौजवान येश्व मसी के पास आया, और कहने लगा, जीवन पाने के लिए मैं क्या करूँ, येश्व मसी ने कहा यही के आग्याओं को मान, कौन सी आग्या है, माता पिता का, आग्या कारी कर, जोरी नकर, हत्या नकर, विवचार नकर, वो कहता है, ये तो मैं लड़क पन से मानता आया हूँ, ज्यान दीजिए, पहली चारा के इसलिए नहीं बताई, येश्व मसी ने क्योंकि वो अल्रेड़ी एक इसराइली था, आलेलूलिया, येश्व मसी ने उसे वो आग्याए बताई, जो मनिश्य मनिश्य के साथ समन्द रखता हूँ, वो कहता है, ये तो मैं लड़क पन से मानता आया हूँ, ज्यान दीजिए, एक कमी है, अपना धन, अपना धन, बेचकर, संपत्ती बेचकर, जाकर कंगालों में बाट दे, और तुझे स्वरग में बड़ा धन मिलेगा, वो द्धनी का परमेश्वर के राज्य में प्रवेश करना बहुत कठिन है, उठ सूई के नाके में से निकल जाएगा, प्रंदू धनी मुश्किल से दाखिल होगा परमेश्वर के राज्य में, उसका मुश्किल है, तब पतरस कहता है कि रभू फिर किसका उध्हार होगा, ये साम्रत से नहीं शक्ति से नहीं तेरे अत्मा से संभव है सभी धाल्या मनुष्य चल्ट अन होना है प्नल ने थी म्यान का रूम् Schools ले यह लिए हाले लुए beat नहीं स्वाइं हम पर खृफा करें तु ये अंद्व हो सकता है स chegou कि साम्रच से नहीं, शक्ती से नहीं, तेरे आत्मा से प्रभु संभव है सभी सामरत से नहीं, शक्ती से नहीं, तेरे आत्मा से प्रभू संभव है सभी पजल पजल यूँ उतारते हुए, हर पहाडों को हम पार करेंगे पजल पजल यूँ पुकारते हुए, हर पहाडों को हम पार करेंगे पजल पजल यूँ पुकारते हुए, हर पहाडों को हम पार करेंगे पजल पजल यूँ पुकारते हुए, हर पहाडों को हम पार करेंगे हालेलुया, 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 हालेलुया मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले मैं है तब ग्यान और सूती और आदर शक्ति और बल सब इशु को मिले हे याद तु ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप हे याद तु ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप मैंने ना जानी गहराई समुद्र की रहरों की कोई परवा ना की मैंने ना जानी गहराई समुद्र की रहरों की कोई परवा ना की उत्रा मैं समुद्र की रहराई के बीच में तेरी आवाज सुनकर प्रवुवा एए याद वही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप एए याद तु ही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप गर्से समंद्र की लहरों की हल चल से लगता है डर मुझे मेरे प्रभु पाओं मेरे डूब रहे गहराईयों में हाथ बढ़ा कर मुझे तू संभाले याद तू ही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप हे याद तू ही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप मुझसे बड़े भक्त और ताकत वाले गिर पड़े इस रण भूमी में मुझसे बड़े भक्त और ताकत वाले गिर पड़े इस रण भूमी में देखता हूँ मैं उनकी हटियों के थेरों को प्रभू की खड़ाई उन पर जो गिर पड़े है याद तू ही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाप मेरे अजीजों हमसे बड़े बड़े भक्त जो है बड़े ताकत वाले बड़े बड़े पिश्वाश वाले बड़े बड़े सामर्थ के काम करने वाले वे इस रण भूमी में गिर तड़े उनके हटियों के ठेर इसी रण भूमी में पड़े युद के मदान में प्रभू की कडाई प्रभू की सक्ताई उन पर गिरी प्रभू का खरोध उन पर गिर पड़ा उन्होंने यहौवा की आगे बल्वा किया उन्होंने यहवा को तुछ जाना उन्होंने यहवा पर इमान ना रखा हम कितनी बार इमान से बाहर हो जाते हैं हम कितनी बार शक्त करते हैं यभी तक खुर्पा करे जा रहा है खुदावर वाइबल में कई उधारने हैं जिनके उपर एक दम से खुदावन तूट पड़ा धनन्या सफीरा उनमें से एक नाम है ये हम पर परमेश्व की दया है ये हम पर परमेश्व की करुणा है उसकी करुणा के लिए उसकी प्रस्तिश करें उसकी हम्द गाएं उसकी सना गाएं उसकी स्तूती करें उन पर तो कड़ाई प्रन्तु तुम पर अनुक्रे आलेलूया खुदामन के एकलाम में लिखा है मुझसे बड़े भग और ताकत वाले गिर पड़े इस रण भूमी में उन्से बड़े खकुटा कत्य वाले गिर पड़े इस रण भूमी में देखता हूँ मैं उनकी अटियों के धेरों को देखता हूँ मैं उनकी अटियों के धेरों को प्रभु की कड़ाईं पर जो किर पड़े है या तु भी खुदावन अम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाम देया तु भी खुदावन अम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा नाम संसार की सारी शक्तियां तेरे भक्तों के विरुध है रभु तु ये जानता है संसार की सारी शक्तियां तेरे भक्तों के विरुध है प्रभु तु ये जानता है संभा तु मुझ को अपनी सामर्थ से संभा तु मुझ को अपनी सामर्थ से स्वर के सियोन में पहुंचने तक है या तु ही खुदावन अम्द करूं मैं तेरी सूती के यूगे तेरा ना ए या तु ही खुदावन अम्द करूं मैं तेरी सूती के यूगे तेरा ना जंग के मैदा से क्यूं हट जाओं मैं मार्ग में क्यूं कर ठक जाओं मैं जंग के मैदा से क्यूं हट जाओं मैं मार्ग में क्यूं कर ठक जाओं मैं दोड़ता हूँ मैं उसे लक्ष की और देखते दोड़ता हूँ मैं उसे लक्ष की और देखते मेरा नेशाना के वन ये शू ही है एया तू ही खुदावां अम्द करूं मैं तेरी स्थूति के यूगे तेरा नाम अरपन करता हूँ मैं जो कुछ है मेरा प्रभु येशू तेरी वेदी में तेरी सेवा करना यही तमना मेरी तेरी सेवा करना यही तमना मेरी जीवन की मेरी यही काम ना एया तु ही खुड़ावाद अमद करूँ मैं तेरी स्तूती के योगे तेरा ना एया, तु ही खुदावन, हंद करूँ मैं तेरी, स्टूती के योगे तेरा नाव एया, तु ही खुदावन, हंद करूँ मैं तेरी, स्टूती के योगे तेरा नाव संसार की सारी शक्यां तेरे ठक्तों के विरुध है प्रभु तू ये जाता है संसार की सारी शक्यां तेरे ठक्तों के विरुध है प्रभु तू ये जाता है संभा तू मुझे को अपनी सामर्थ से खरके से ओन में पहुचने तख ये यार तू ही खुदावन, हंद करूँ मैं तेरी, सूती के योगे तेरा नाव हे यार तू ही खुदावन, हंद करूँ मैं तेरी, सूती के योगे तेरा नाव हे यार तू ही खुदावन, हंद करूँ मैं तेरी, सूती के योगे तेरा नाव जंग के मैदां से क्यों हट जाओं मैं मार्ग में क्यों कर ठक जाओं मैं हम अक्सर ठक जाते हैं जंग के मैदान में युक चलते चलते हम ठक जाते हैं बहुत बार ऐसा होता है ऐसी घड़ी हमारे जीवन में आती है कि जब हमें लगता है कि बहुत हो गया और चला नहीं जाता ठक जाते हम बोज को उठाते उठाते सिलीव को उठाते उठाते कई बार हम ठक जाते हम चलते चलते मसीही जीवन में भी कई बार मुक्ता आ जाते हैं पर तो हमारे सामने गवाहों का एक बड़ा बादल है जो हमें घेरे रखता है रभू के कलाम में लिखा है बारा अध्याय में कि जबके गवाहों का ऐसा बड़ा बादल हमें घेरे है इसलिए आओ उस अलग करने वाले, जो हमें परमेश्वर से अलग करता है, पाप, बुराई, अव विश्वाश, बेपर्धिती, अलप विश्वाश, उसको हम अपने से दूर करें, जो हमें परमेश्वर से जुदा कर देता है, कोई स्रिष्वर की चीज हमें परमेश्वर से जुदा नहीं कर सकती है, लेकिन पाप, अव विश्वाश, ये चीजें हमें परमेश्वर से जुदा करती है, हमने पिछले के पिछले सब्दा ये शाया 59 पड़ा, उसका एक आयत में लिखा है कि परमेश्वर का हाथ इतना चोटा नहीं है, कि वो उद्धार न कर पाए, और ना ही वो बहरा है, कि वो हमारी प्रात्ना को सुन ना पाए, लेकिन तुमारे अधरम के कामों ने, उसने अपने मूँ को ऐसा चुपाया कि वो नहीं देखता है, अधरम के कामों के वज़ा से, तुमारे पाप की वज़ा से, वो तुमें नहीं चुडाता है, ये दो ची नश्वर देव में राज्य ना करने पाए ज्यान दीजिए पाप एक शक्ति है किसकी शक्ति है एक व्यक्ति की शक्ति है वो व्यक्ति कौन है वो व्यक्ति शेतान है उसकी सामर्थ हम पे राज्य ना करने पाए हमारी नश्वर देव के उपर विराजे न करने पाए देखे पाप प्रभुता करना चाहता है वाईवि बताती है उत्पती चार अध्याए में परमेश्वर कैन से कहते हैं देख पाप दुआर पर खड़ा है हम सब के भी दुआर पर खड़ा रहता है और खट खटाता है उदर इंग्लिश में जो शब्द स्क्रॉल करता है ऐसे कुणियों के बल धीरे धीरे जैसे शेर शिकार करने के लिए हिरन की तरफ आगे बढ़ता है नीचे को जुक कर इंग्लिश में उसको शब्द देखेंगे तो पाप वहाँ पर बैठा है ताक में बैठा है एक किस घड़ी हम छूट दे और किस घड़ी वह हम पर हावी हो जाए इसलिए हमारा इस जंग के मैदान में इस जंग के मैदान में हटना गवारा नहीं है अलेलुईया अलेलुईया इस मार्ग में हम यदि ठक जाएंगे तो खुदावन के चर्णों के इलावा ठकावट दूर करने की और कोई विथी नहीं है और कोई तरीका नहीं है नहीं तो पाप स्क्रॉल करता हुआ जैसे पौजी कूणियों के बल आगे बढ़ते हैं छुपकर अटैक करते हैं वैसे पाप करता है इसलिए अपनी नजरों को खुदावन करता है उसी खड़ी वो हम पर हावी होने का यतन करता है हम अपने निशाने यिश्यू की तरफ अपनी आखों को लगाए रहेगी जैसे ही नजर हटेगी यिश्यू से अब पत्रस के जैसे वो पानी की लहरों को देखके पानी के अंदर दूबना शुरू हो जाएंगे इसलिए अपनी नजरों को खुदावन यिश्यू मसी के उपर लगाए रखें आलेलुया निवार अपन यिश्यू आलेलुया जंग के मैदा से क्यूं हट जाओं मैं मार्ग में क्यूं करत ठक जाओं मैं जंग के मैदा से क्यूं हट जाओं मैं मार्ग में क्यूं करत ठक जाओं मैं दोड़ता हूँ मैं उस लक्ष की और देखें मेरा निशाना के बल ये शूही है क्या है आपका निशाना? मेरा तो ये सूह है मेरा निशाना के बल ये शूही है मेरा निशाना के बल ये शूही है हे याँ तु ही खुदावर अंद करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा ना अरपन करता हूँ मैं जो कुछ है मेरा प्रभु ये सू तेरी वेदी में तेरी तेवा करना यही तमना मेरी तेरी सेवा करना यही तमना मेरी जीवन की मेरी यही कामना आपकी क्या है जीवन की मेरी यही कामना तेरी सेवा करना यही तमना मेरी तु ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा ना यही तु ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा ना यही तु ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा ना देगा तुही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी सूती के योगे तेरा ना देगा तुही कुदावन हम्द करूँ मैं तेरी स्तूती के योगे तेरा नाव है याँ तू ही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी स्तूती के योगे योगे तेरा नाव हे या तुही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी हे या तुही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी स्थूती के योगे तेरा नाम हे या तुही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी स्थूती के योगे तेरा नाम हे या तुही खुदावन हम्द करूँ मैं तेरी स्थूती के योगे तेरा नाम मैंने ना जानी गहराई समंद्र की लहरों की कोई परवा न थी मैंने न जानी गहराई समंद्र की लहरों की कोई परवा न थी उत्रा मैं समंद्र की गहराई के बीच में तेरी आवास सुंकर रभूवा तेरी आवास सुंकर रभूवा वाइल वताती है यस्व मसी ने अपने चेलों को नाव में बिठा कर आगे विदा किया सब चेले चले गए आधी रात के समय में उनको एक पानी पर एक व्यक्ति चलता हुआ दिखाई दिये सब लोग डर गए सब कहने लगे भूत है सब भैवीत हो गए यस्तु मसी उनसे कहते है डरो नहीं मैं हूँ कौन मैं है कोई जो मुसा से कहता है वै जो हूँ सो हूँ हलेलूई मत डरो डरो नहीं हलेलूई इन लहरों के बीच में पानीयों के उपर चलता हुआ मैं हूँ हलेलूई हलेलूई तब पत्रस बोलता है आप जब भी ऐसा कोई कन्वेशेशन सुनेगे पत्रस में आपको एक अलगी एक्साइटमेंट दिखेगी यह विल भी दा फरस्ट जो सवाल पुछेगा जो बात करेगा जो कुश्यन करेगा जो जवाब देगा अलेलूई पत्रस कहता है प्रभू यदि तू है तो मुझे भी आने की आक्या दे आलेलूई इसकी आक्या से ही लोग पानी पर चलने लग जाते हैं यह सिरफ बोले यह सुमसी ने कहा आ वो जो आ शब्द उसके मुझे निकला इस शब्द ने इस वचन ने पत्रस को पानीों के उपर खड़ा कर दिया आलेलूई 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 पत्रस ने समुंदर की गहराई को नहीं जाना लहरों की उसने कोई परवा नहीं की वो समुंदर की गहराई के बीच में उतर गया प्रभू की आवाज सुनकर आलेलूई मैंने ना जानी गहराई समुंदर की लहरों की कोई परवा न की मैंने ना जानी गहराई समुंदर की लहरों की कोई परवा न की क्या आप लहरों की परवा करते है यह समसी आपको बुलाते है आजा मेरे पीछे लहरे यानी मसी के पीछे चलने के कारण जो भी सताव, परिशानिया, दुख, तकलीवे हमारे जीवन में आती है मैंने ना जानी गहराई समुंदर की लहरों की कोई परवा न की उतरा मैं समुंदर की गहराई के लीच में तेरी आवास सुंकर प्रभुवर तेरी आवास सुंकर प्रभुवर कई बार खुदावन में कहता है के जिसने मेरे पीछे चलना है बें पहले हिसाब किताब लगा ले कई बार हिसाब किताब लगाना भी नहीं पढ़ता है ये दोनों परस्तिति आती कई बार बिना सोचे समझे कूदना पड़ता है चलना पड़ता है अबरहाम के विशे में लिखा है कि वे नहीं जानता था कि वे किदर को जाता है तो भी चल रहा है उसने बैट कर इसाब थोड़ी ने जोड़ा कि पता नी प्रभु किदर लेकर जाएगा कौन सा देश देगा देगा अबी कि नहीं देगा कही बार बिना एस्टिमेट के बिना इसाब किताब के मसी के पीछे भी चलने के लिए हमने त्यार रहना हालेलुई कही बार मारी परकी हो जाती है ऐसे ख़डावन हमें आवाज देते हैं मेरे पीछे हो ले हम कहते मेरा ये काम है मैंने ये करना है, मैंने इधर जाना है, मैंने उधर जाना है यही तो लिखा है कलाम में जब दूतों ने बुलावा बेजा चौंकों में जाने से पहले लोगों को इंवाइट किया गया वो बोले कुछ खेत को चलेगे, कुछ काम को चलेगे, कुछ किदर चलेगे किसी ने बोला कि आज मेरी शाती हुई है, मैंने अपनी पत्नी के साथ बैठना है अलग-अलग बहाने लोगों ने बताए क्या आप लहरों की परवा किये बिना आज परमिश्वर के इस मार्ग में उतरेंगे बिना समुंदर की गहराई को जाने, क्या आप समुंदर की गहराई में उतरेंगे क्योंकि आपका खुदावन यस्समसी कहता है, आजा मैंने ना जानी गहराई समुंदर की लहरों की कोई परवा न की मैंने ना जानी गहराई समुंदर की लहरों की कोई परवा न की उत्रा मैं समुन्द्र की गहराई के बीच में तेरी आवाज सुनकर नभुवर क्या आपने प्रभुवर की आवाज सुनकर बिना किसी सवाल के बिना किसी शक के आंदी तुफान समुन्द्र की लहरों की परवा किये बिना उसके पीछे आएंगे आलेलुया और ऐसा भी नहीं जब आप पीछे आजाएंगे तो लहरों पर ध्यार नहीं जाएगा जब लहरे तकराती है, मार मारती है तो बड़े बड़े भक्त बड़े बड़े ताकत वाले उस उस उन लहरों में डूप जाते हैं गर्स्ते समुंद्र की लहरों की हल चल से लगता है डर मुझे मेरे प्रभू जब पत्रस उन लहरों की तरफ देखा तो पानी के बहाओ में वे डूपने लग गया उसके पाओं उसके पाओं को जो पानी ऊपर खड़ा करके रखा था इट स्टार्ट ड्रॉनिंग यही है जब ध्यान बड़कता है यिसू निशाने से जब हमारी नजर इधर उधर हो जाती है देन वी स्टार्ट ड्रॉनिंग डूबना शुरू हो जाते हैं गहराई में डूबना शुरू हो जाते हैं घर्जते समंद्र की लेहरों की हल चल से लगता है डर मुझे मेरे प्रभू जब डर लगेगा तो यस्व मसी आपके बाल पगड़कर आपको गोते नहीं देगा पानी में डुबाएगा नहीं हो और कहता कि तूटे हुए तिनके को और नहीं तोड़ता है टिम टिम आती बत्ती को और नहीं बुझाता है यस्व मसी आपको डूबता देकर आपको गोते नहीं देगा पानी में तुने आप विश्वाश किया ले डूब इसको आप पुकारे उसको पत्रस ने यही किया उसने का प्रभू मेरी मदद कर मेरी सहायता कर पाओ मेरे डूब रहे गहराईयों में पाओ मेरे डूब रहे गहराईयों में हाथ बढ़ा कर मुझे तू सभाँ खलाम कहता है तब येस्व मसी ने हाथ को बढ़ाया और पत्रस को पानी में से बाहर कीच कर निकाला आलेलुए ये तुनली परसंट पार्ट फ्रम जीजस येस्व मसी के इलावा केवल पत्रस पानी पर चला है और हम सब ही वो चलते हैं जो मसी जीवन में दुख तकलीफों में भी काइम रहते हैं हम सब पानियों पर खड़े हुए हालेलुए पाओं मेरे डूब रहे गहरायों में हाथ बढ़ा कर मुझे तु संभाः हाथ बढ़ा कर मुझे तु संभाः अभी ये इंकार करना बागी था तीन बार मुर्गे के बाग देने से पहले यही पत्रस ये सुमसी का आगे चलकर इंकार करने वाला है खुदावन सरब ग्यानी सब जानता है तो भी उसने उसको डूपने नहीं दिया बविश्य में होने वाली गल्तियां भी खुदावन जानता है हम कहां पर फेल होंगे कहां पर हम गिरेंगे यदी कृपा हम पर है यदी परमेश्य की डया हम पर है आशिशित कौन है वह जो जिसके पाप शमा होते है blessed is the one whose transgression is forgiven धन्य है वे जिनके पाप शमा होए जिनके प्रादों का यहवा लेखा नहीं लेता क्या आपकी गिंती उनमें आती है क्या खुदावन की दया आप पर है पाओ मेरे डूर है गहराईयों में हाथ बढ़ा कर मुझे तू सम्हाँ हाथ बढ़ा कर मुझे तू सम्हाँ मुझे तू सम्हाँ हाथ बढ़ा कर मुझे तू सम्हाँ हालेलुई दन्यवार मेरे परमेशी होगा दन्यवार मेरे परमेशी होगा एक एक भाई एक एक बहन के उपर आपकी आशिश को उंडेले खुदा आपकी करुना को दीजिए मेरे परमेशी होगा आपके अनुगरे को दीजिए मेरे परमेशी होगा आपकी हजूरी में खुदावंद आप अपने आनन से भर दीजिए अपने लोगों